हेलो बच्चो कैसे हैं आप बच्चो आज हम पढ़ेंगे क्लास सेवंत सामा जी का ध्यन के अंतर गैत हमारे अतीत विशय का तीसरा चैप्टर दिल्ली बारवी से पंदरवी सतावदी हम आपको बताएंगे इस पार्ट से संबंदित प्रस्नों के उत्तर आप इसी परकार लगातर देखते रहें वीडियो और जुड़े रहें हमारे साथ और सबसे पहले हम आपको बताएंगे पार्ट के आंतरिक प्रस्न और उनके उत्तर आप समझ गए ना आंतरिक प्रस्न का मनलब जो कि पार्ट के बीज बीज में आप से प्रस्न पूछे जाते हैं थोड़ा सा पार्ट पढ़ाय जाता है फिर उसके बाद प्रस्न दिये जाते हैं तो आप देखें इसको अपने पार्ट के अंदर कुछ प्रस्न आपको मिलेंगे उनके उत्तर हम आपको पहले याँ पर बता रहे हैं और साथ-साथ हम आपको बता रहे हैं कि कौन से पेज़ पर ये प्रस्न होगा पहला प्रस्न है क्या आपको लगता है कि न्याय चक्र राजा और परजा के बीच के सम्बंद को समझाने के लिए उप्युक्त सब्द है और ये प्रस्न है आपको कहा पर मिलेगा बच्यों ये मिलेगा 32 नंबर पेज पर यानि 32 नंबर पेज पर आप देखें अपनी पाठे पुस्तक के और इसका उत्तर आप क्या लिखेंगे उत्तर लिखेंगे 33 सदी के इतियास कार फक ए मुदविर ने नियाय चक्र के बारे में लिखा है राजा का काम सैनिकों के बिना नहीं चल सकता सैनिक बेतन के बिना नहीं जी सकते बेतन आता है किसानों से एकत्र किये गए राजसों से मगैर किसान भी राजस तभी चुका पाएंगे जब वे खुसाल और परसन हो ऐसा तब ही हो सकता है जब राजा न्याय और इमानदार प्रसासन को बढ़ावा दे न्याय चक्र का उप्रोक्त वर्णन राजा और परजा के बीच के सम्बंद को समझाने के लिए आंसिक रूप से उप्युक्त है तो इस प्रकार से आप इस पहले प्रसन का उत्तर लिख सकते हैं देख रहे हैं आप यहाँ पर यह है आपका पहले प्रसन का उत्तर इसके बाद बच्यों आप ध्यान दें आप देखेंगे पेज नमबर 33 पर और यहाँ पर दूसरा प्रसन आपके लिए मिनहाज के विचार अ और इस प्रस्टे को आप देख सकते हैं अपने 33 नमबर पेज पर अपनी किताब के 33 नमबर पेज पर आप देखें और उत्तर इस प्रकार से लिख सकते हैं आप मिनहाज-जिराज का मानना था कि इसवर ने जो आदर्स समाज ब्योस्ता बनाई है उसमें इस्तरियों को पुर्षों के अधीन होना चाहिए ऐसी इस्तुति में रानी का सासन इस ब्योस्ता के विरुद था रजिया सुल्तान 1236 से 1240 इस भी तक दिल्ली सल्तनत की सासिका थी यादेने बच्चों आपको रजिया कौन थी रजिया जो सुल्तान थी ये 1236 से 1240 इस भी तक दिल्ली सल्तनत की सासिका थी रजिया सुल्तान को महिला सासक होने के कारण काफी बिरोद का सामना करना पड़ा जबकि रजिया सुल्ताना ने मर्दों की तरह सासन चलाया रजिया सुल्तान के बिचार मिनहाज सिराज के विपरीत था पहले पित्र परदान समाज के कारण पिता का पुत्र ही राजा होता था इसलिए इस्तरी के लिए सासक बनना कठिन काम था तो इस प्रकार से आप इस दूसरे प्रसन का उत्तर लिख सकते हैं इसके बाद बच्चो आईए देख लेते हैं तीसरा प्रसन तीसरा प्रस्ण है क्या आपको गुलाम को बेटे से बढ़कर मानने का कोई कारण समझ में आता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह प्रस्ण है आपका 33 नमबर पेज पर आप देखें और इसका उत्तर क्या लिखेंगे आप सल्तनत काल के प्रारंबिक सासक गुलाम बन सके थे मुहमत गौरी का गुलाम कुतुबदीन एवक दिल्ली का सासक बना था और कुतुबदीन एवक का गुलाम इल्तुतमिश दिल्ली का सासक बना था यह दोनों सासक काफी योग्या और बुद्धिमान थे इसलिए बुद्ध मानों का कहना है कि योग्या और अन्भवी गुलाम बेटे से भी बढ़कर होता है या कथन सही है क्योंकि ये गुलाम अपनी योग्यता और बुद्ध से ही लाजाया सुल्तान के दिल जीत पाते थे इसलिए सुल्टान उन्हें बेटे से बढ़कर मानते थे समझेगे ने बच्चो तो इस प्रकार से आप इस प्रस्न का उत्तर यानि तीसरे प्रस्न का उत्तर आप यहां से ऐसे लिखें और इसे याद करें इसके बाद बच्चो बात करते हैं चौते प्रस्न की तो चोथा प्रस्न है आपके ख्याल से वर्णी ने सुल्तान की आलोजना क्यों की थी और आप देख सकते हैं ये प्रस्न है आपका 33 नमबर पेज पर और उत्तर लिखेंगे सुल्तान मुहमत तुकलग ने अजीज खुमार नमक कलाल यानि सराब बनाने और बेचने वाला जो फिरूज हजाम नमक नाई मनखा तबबाक नमक बावर्ची और लट्टा तथा पीरा नमक मालियों को उंचे प्रसासनिक पदों पर बिठाया था ये लोग सुल्तान को चापलूशी करके बड़े पत पाए थे इनके अंदर बड़े पत पाने की योगिता नहीं थी इसलिए इतिहासकार जियाउद्दीन बर्णी ने इन युक्तियों का उलेक सुल्तान के राजनेतिक बिवेक के नास और सासन करने की अक्षमता के उधारनों के रूप में किया है तो इस प्रकार से आप इस प्रस्न का उत्तर लिखेंगे इसके बाद अगला प्रस्न आप ध्यान दे कीजिए उत्तर में लिखेंगे बच्चों मुरकों से 14 सदी में भारत आये यात्री इपने बतुता ने भारत के सरदारों की रक्सा ब्योस्ता का वर्णन किया था उसके अनुसार सरदार चट्टानी उवडखाबर पहाड़ी इलाकों में किले बनाकर रहते थे और कवी कवी बास के जुर्मुटों में ये दोनों अस्तान काफी दुर्गम होते थे सरदार इन जंगलों में रहते थे जो इनके लिए किले की प्राचीर का काम करते देते थे इस दीवार के घेरे में ही उनके मवेसी और फसल रहते थे अंदर ही पानी भी उपलब रहता था अर्था अर्थ वहां एकत्रित हुआ वर्सा का जल इसलिए उन्हें परवल बलसाली सेनाओं के बिना हराया नहीं जा सकता था तो इस प्रकार से आप देख रहें नहीं आपर ये लिखेंगे आप इस पांच में प्रस्न का उत्तर इसके बाद बच्चो आइए देख लेते हैं आप पांच में पूछे गए आपको प्रस्न है उनके उत्तर आप देखेंगे जैसे ही आपका पांच में कुछ प्रस्न दी गए गए हैं और हम आपको बता रहें उनका उत्तर तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा फिर से याद करें और क्या याद करें प्रसने है पहला दिल्ली में पहले पहल किसने राजधाने अस्तापित की उत्तर होगा आपका तोमर राजबू चोहान राजाओं ने पहले पहल दिल्ली में राजधानी इस्तापित की थी इस परकार आप उत्तर देंगे दूसरा प्रसने है बच्चो दिल्ली के सुल्तानों के सासन कालों में परसासन की भासा क्या थी उत्तर लिख सकते हैं आप फार्सी वासा इसके बाद तीसरा प्रस्न है किसके सासन के दौरान सल्तनत का सफसे अधिक बिस्तार हुआ तो किसके हुआ बच्चों आपने पार्ट में पढ़ा होगा उत्तर लिखेंगे मुहमद तुकलक और इसके बाद है चोथा प्रस्न इबन बतुता किस देश से भारत में आया था उत्तर लिखेंगे मुरको यानि कि जो आजकल अफरीका नाम से है तो इसके बाद पांचवा प्रस्न इहां पर देखेंगे आप और उसमें लिखाओए सबसे पहले उपर देखेंगे आईए समझें पांचवा प्रस्न है नियाई चकर के अनुसार सेना पतियों के लिए किसानों के हितों का ध्यान रखना क्यों जरूरी था उत्तर लिखेंगे आप नियाई चक्र के अनुसार सेना पतियों के लिए किसानों के हितों का ध्यान रखना इसलिए जरूरी था क्योंकि किसानों से एकत्रित किये गए राजस्व से ही सेनिकों का बेतन मिलता था मगर किसान भी राजस्व तभी चुका सकते थे जब वे खुसाल और परसन हो ऐसा तभी हो सकता था जब राजा न्याय और इमानदार परसासन को बढ़ावा दे तो इस प्रकार से आप देख रहें नहीं आपर यह है आपका पांच वह परसन और उसका उत्तर इसके बाद बच्चो आप ध्यान देंगे छटा प्रसन है सल्तनत की बीतरी और बाहरी सीमा से आप क्या समझते हैं तो आपको मालूम हुआ क्या समझते हैं बच्चो उतर लिखेंगे बीतरी सीमा सबसे पहले लिखेंगे आप बीतरी सीमा के बारे में तो बीतरी सीमा से अभी प्राय है गैरिसन सहरों की प्रस्ट भूमी से चेतरों से गैरिसन सहरों की आउशकताओं की पूर्ती होती थी और बाहरी सीमा में क्या लिखेंगे आप हेडिंग डालके लिखेंगे बाहरी सीमा उसके बाहरी सीमा उसके बाहरी सीमा लिखेंगे गैरिसंद सहरों की प्रेश्ट भूमी से सुदूर वर्ती छेतरों को बाहरी सीमा कहा जाता था आप समझगे नहीं आपर किस प्रकार से लिखेंगे पहले आप जो बीतरी सीमा लिखेंगे हेडिंग डालके उसके बाद लिखेंगे बाहरी सीमा यह है बाहरी सीमा और यहाँ पर बच्चो उसके बाद साथ हुआ प्रसने आपके लिए मुक्ती अपने अपने करतवियों का पालन करें या सुनिचित करने के लिए कौन कौन से कदम उठाए गए थे आपके बिचार में सुल्तान के आदेसों का उलंगन करना चाहने के पीछे उनके क्या कारण हो सकते थे उत्तर में लिखेंगे मूप्ती अपने कर्तबियों का पालन करें या सुनीचित करने के लिए निमली की कदम उठाए गए थे और क्या कदम उठाए गए थे बच्चों उतर लिखेंगे यहाँ पर जो है उतर में लिखेंगे आप पहला दूसरा तीसरा करके पहला लिखेंगे उनकी न्यूक्ति वंस परंपरा के आदार पर नहीं की जाती थी दूसरा उन्हें कोई भी इफ्ता यानि की छेत्र थोड़े समय के लिए दिया जाता था इसके बाद तीसरा लिखेंगे आप मुक्तिती लोगों का समय समय पर असानांतरण किया जाता था और इसके बार लिखेंगे मुक्ति लोगों द्वारा एकत्र केगे राजयस की रखम का हिसाब लेने के लिए राजयस द्वारा लेखा अधिकारी नियुक्त किये जाते थे और इसके बाद लिखेंगे पांचवां इस बात का ध्यान रखा जाता था कि मुक्ती राज्य द्वारा निर्धारित कर ही वसूलें और तैसंक्या की अनुसार सैनिक रखें तो इस प्रकार से आप जो है इस प्रस्निका उत्तर लिख सकते हैं देख रहें ने बच्चो आप यह आपका साथ हुआ प्रस्न और इसमें यह सारे पॉएंट आपको लिखने पड़ेंगे इसके बाद बच्चो ध्यान देए आप आठवा प्रस्न है दिल्ली सल्तनत पर मंगोल आकरमनों का क्या प्रभाव पड़ा उत्तर लिखेंगे दिल्ली सल्तनत पर मंगोल आकरमनों का निम्न प्रभाव पड़ा और एक एकर क्या प्रभाव लिखेंगे उनके यहाँ पर जूए है नमबर एक लिखेंगे आप मंगोल आक्रमनों से मजबूर होकर अलाउद्दीन खिलजी और मुहमद तुकलग को एक विशाल सेना खड़ी करनी पड़ी इसके बाद दूसरा पॉएंट लिखेंगे आप अलाउद्दीन खिलजी ने सेनिकों को एकत के अस्तान पर नगत बेतन देना तै किया और तीसरा लिखेंगे मुहमद बिन तुकलग ने दिल्ली के पुराने सेहर के निवासियों को नई राजधानी दौलताबाद भेज दिया और उस इलाके में बड़ी सेनिक छाओनी बना दी गई इसके बाद चौथा लिखेंगे आप अलावदिन खिलजी ने जनता पर और अधिक कर लगाए जो मुहमद तुकलग ने तामबे के नए सिक्के चलवाए तो ठीक है ना बच्चो इस प्रकार से आप उतर लिखेंगे इसके बाद अगला है यहाँ पर आईए विचार करें और यहाँ पर क्या है क्या आपकी समझ में तवारीक के लेखक आम जनता के जीवन के बारे में कोई जानकारी देते हैं समझ गए ना आप तो यहाँ पर उतर में क्या लिखेंगे हमारी समझ में तवारीक के लेखक आम जनता के जीवन के बारे में जानकारी नहीं देते थे क्योंकि नमबर एक तवारीक के लेखक सची परसाक कवी और दर्बारियों जैसे सुसिक्सित ब्यक्ति होते थे जो घटनाओं का वर्णन भी करते थे और सासकों को परसासन सम्मंदी सलाह देते थे वे नियाए संगत सासन के मैतों पर बल देते थे नमबर दो तवारीक के लेखक नगरों में रहते थे गाउं में साइद ही कभी रहते हों और अगला पॉएंट लिखेंगे आप वे अक्सर अपने इतियास सुल्तानों के लिए उनसे धेर सारे इनाम इकराम पाने की आसा में लिखा करते थे तो इस परकार से आप इसका उत्तर लिख सकते हैं इसके बाद बच्चों दस्वाँ प्रस्ने याँ पर दिल्ली सल्तनत के इतियास में रजिया सुल्तान अपने धंकी एक ही थी क्या आपको लगता है कि आज महिला नेताओं को ज्यादा आसानी से स्विकार किया जाता है उत्तर में क्या लिखेंगे आप उत्तर लिखेंगे आप आज भी महिला नेताओं को ज्यादा आसानी से स्विकार नहीं किया जाता इस प्रकार से आप उत्र लिख सकते हैं ग्यारूआ प्रस्ण है बच्चों ग्यारूए प्रस्ण में डिली के सुल्दान जंगलों को क्यों कटवा देना चाहते थे क्या आज भी जंगल उनी कारणों से काटे जा रहे हैं तो उत्र में क्या लिखेंगे आप गैरीसं सहरों की प्रेस्टि भूम में इस्थित बीतरी छेत्रों की स्थिति को मजबूत करने के लिए गंगा यमना के दो आप से जंगलों को साफ कर दिया गया और सिकारी संगरहा को तथा चरवाहों को उनके प्रियावास से खदेड दिया गया यह जमीन किसानों को दे दी गई और किरसी है और कौन-कौन से कारणों से नंबर एक प्राइंट में लिख सकते हैं आप किरसी भूमी को प्राप्त करना वह आवासों का निर्माण करना नंबर दो परेभेन मारगों का निर्माणवा खनन कार्य के लिए और नंबर तीन बड़े बानों का निर्माण में बनों की है ना तो इस प्रकार से आप यहां तक इसका उत्तर लिखेंगे इसके बाद बच्चो आगे देखते हैं आईए करके देखें यहां पर देख रहे हैं आप आईए करके देखें तो यहां पर जो इसमें आपका बारुवा प्रस्न पता लगाई है कि क्या आपके इलाके में दि बच्चों तो आप बता सकते हैं कि आपके इस इलाके में बहुत पुरानी चौद्वी पंद्रुई सोलुई सदी की कोई इमारत है उत्तर में आप लिख सकते हैं दिली के सुल्तानों द्वारा बनाई गई इमारत हैं और यहाँ पर जो है इस प्रकार से आप एक टेवल बना सकते हैं और उसमें लिख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर यह बनी हुए टेवल और यहाँ पर जो है इसको आप अपनी नोट बुक में नोट कर सकते हैं इसे जो एडंक से आप लिखेंगे जैसे कि परसिदी मारतें, निर्मान करता और निर्मान वर्स तो यहाँ पर नमबर एक में कुतुब मीनार जो दिल्ली में है, नमबर दो में होजखास दिल्ली, नमबर तीन तुखलकाबाद का किला दिल्ली में, नमबर चार फिरोसा कोटला दिल्ली में और नमबर पांस खिड़की मस्जिद जो कि दिल्ली में है, निर्मान करता कोन है, क रोज साथ तुकलक ने बनवाया और खिड़की मस्जी जो दिली किया ये किसने बनाई बच्चो मुहमद तुकलक ने कब बनाई थी यहाँ पर आप देख सकते हैं दिर्मान का वर्स 1199-1208 यहाँ पर 305-321-25 और यहाँ पर 354-326 तो इसको आप जो है अपनी नोटबुक में इसी प्रकार से अच्छे से याद करें इसे समझें और इसे लिखें तो बच्चो इसके साथ ही इस पार्ट से संबने प्रस्णों के उत्तर यहाँ पर समापत होते हैं उमीद है कि आपको इन पार्ट में जो हमने आपको प्रस्णों के उत्तर बताए अच्छे से समझाए हो आप इसे अच्छे से याद करेंगे अपनी नोट बुक में इन्हें नोट करें ताकि आपको परिक्षा के समय किसी परिशानी का सामना ना करना पड़े